UPSC ESE की जो है वो नोटिफिकेशन आ चुकी है और यहाँ पे आप देखोगे कि अभी जो है इसकी last date of form filling है eighteenth of eighteenth of ninth से ट्वेंटी ट्वेंटी फोर को तो शुरू हुई है, लेकिन लास्ट डेट आपकी यहाँ पे एट्थ ऑफ अक्टूबर 2024। तो इस लास्ट डेट को आप याद रखना क्योंकि लास्ट डेट जो है वो बहुत ही क्रूशियल होता है और इसी डेट से पहले आपकी जो है वो फॉर्म फिलअप हो जानी चाहिए। तो देखो यहाँ पे जो है वो आप नोटिफिकेशन को देखोगे तो ये नोटिफिकेशन जो है वो 18 सितंबर को आई है और जैसे ही आप इसमें नीचे जाओगे तो यहाँ पे जो है वो पेज नंबर फाइव पे आपको मिलेगा। तो बात करते हैं EWS certificate की। तो देखो EWS वाले को पहली बात कि कोई भी एज रिलैक्सेशन नहीं है। जैसे यहाँ पे आप अगर एज रिलैक्सेशन वाला criteria देखोगे तो उसमें EWS वाले को कोई भी एज रिलैक्सेशन नहीं मिलता है। तो इस बात का ध्यान रखना है आपको। इसके आगे जो है वो बढ़ते हैं कि आगे जो है वो क्या-क्या इसमें criteria है। तो आप देखो यहाँ पे जो नोट पहले ए, एक चीज़ और इसमें इंपॉर्टेंट है कि ये जो नोट सिक्स है इसको आप जो है वो अगर पढ़ोगे, वीडियो को चाहे तो पॉज करके आप पढ़ सकते हो, वीडियो को पॉज कर लो और इसको पढ़ो। तो इसमें क्या लिखा हुआ है कि आप अपना कैटेगरी चेंज नहीं करा सकते। मीन्स अगर आप जो है वो आपने अपना कैटेगरी you are fill कर दिया शुरुआत में और आप सोचोगे कि EWS हो जाए तो ऐसा नहीं हो सकता है, दिस इज़ नॉट पॉसिबल. लेकिन हाँ, अगर आप EWS से यू आर कराना चाहो तो बाद में ऐसा हो सकता है, मीन्स मे और मे नॉट बी, ओके। तो मे बी ऐसा हो सकता है। आप इसको पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगी कि अगर आपके पास रेलिवेंट documents है जस्टिफाई करने के लिए तो ये हो सकता है। लेकिन आप कैटेगरी चेंज मत करना, इससे एक निगेटिव इंप्रेशन पड़ेगा और शायद आपकी अगर हो भी रही होगी जॉब तो वो भी जो है वो जा सकती है। तो इतना रिस्क लेने का नहीं है। अगर आपके पास EWS category certificate है then only go with U EWS, otherwise you def you should go with U R. Okay, so keep this in your mind. तो आगे बढ़ते हैं इसमें। अब देखो यहाँ पे जो है वो क्लियरली मेंशन्ड है कि अगर आप EWS certificate के बेसिस पे रिजर्वेशन लेना चाहते हो तो EWS के
और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहूँगा कि अगर आप जो है वो स्टूडेंट हो या फिर वर्किंग प्रोफेशनल हो तो आप जो है वो आचार्य प्रशांत की वीडियोस देख सकते हो, काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल होगी। और अगर आपके लाइफ में भी प्रॉब्लम्स है और अगर आप उसको सटीक सॉल्यूशन नहीं मिल पा रहा है तो आप इनके वीडियोस देख के आपको काफ़ी क्लैरिटी आएगी। आप इनके ऐप पे भी जा सकते हो, आचार्य प्रशांत ऐप जो है वो गूगल प्ले स्टोर में आप देखोगे तो आपको मिल जाएगा। इनके चैनल पर आप देखोगे तो लगभग जो है वो चार करोड़ से ज़्यादा लोग जो है वो जुड़ चुके हैं और इनकी जो वीडियोज़ होती है वो डे टू डे लाइफ से रिलेटेड होती है, जो कि काफ़ी जो है वो आपको इंसाइटफुल एजुकेशन यहाँ पे मिलता है। तो आप जो है वो इनकी वीडियोस और ऐप को एक बार ज़रूर देखना, नाम याद जरूर कर लो, आचार्य प्रशांत।
बेसिस पे आपके पास जो है वो एक वैलिड Certificate होना चाहिए, जो कि होना चाहिए issued after first of April 2024, okay, और that should be on the basis of financial year 2023 to 2024। अब इसका क्या मतलब हुआ कि आपका जो Certificate है वो फर्स्ट अप्रैल के बाद तो होना चाहिए, लेकिन आपका Certificate जो है वो last date of form filling से पहले भी होना चाहिए। ये भी देखो eight ten twenty twenty four, इससे पहले आपका Certificate होना चाहिए। और फाइनेंशियल ईयर, इसका क्या मतलब है ये मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा, ओके। तो ये देखो, ये जो Certificate की फॉर्मेट होती है, चलो चलो एक बार उसे देखते हैं कि आखिर उसमें क्या है। तो देखो, ये जो आपको Certificate का फॉर्मेट होता है वो एक पेज का ऐसा फॉर्मेट होता है कुछ, और इसमें जो है वो यहाँ पे आप देखोगे कि दो आपको स्पेस दिखाई देंगी। ये है एक वैलिड ईयर, तो यहाँ पे आता है 2024 टू 2025, ऐसा कुछ लिख सकते हो ये। और जो नीचे में यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर है, ये फाइनेंशियल ईयर में आपका 2023 टू 2024 ये फिलअप होगा। तो इसके बारे में बात कही जा रही है यहाँ पे जो नोटिफिकेशन आई है उसमें आप क्लियरली जो है वो इसको समझो, वरना बाद में आप जो है वो अगर गलती भरवा लोगे तो फिर प्रॉब्लम आप ही को होनी है। ओके, तो यहाँ पे देखो कि यहाँ पे जो क्लियरली मेंशनड है ना ये वाला पॉइंट, तो ये इसके लिए ही मेंशनड है कि आपका जो Certificate है वो 2024 में आपका 8/10 से पहले का होना चाहिए। Okay, so keep this in your mind, वरना बाद में आप, आप ही को प्रॉब्लम होगी। ओके, इस बात का ध्यान रखना। अब इसमें क्रूस-, जो क्रूशियल डिटेल्स है वो मैंने आपको दे दी है। अगर आप एक चीज़ और इसमें नो-, नोटिस करो तो देखो आपका जो Certificate है एकदम समराइज्ड वे में मैं बता रहा हूँ। अगर आपका Certificate है वो 1 अप्रैल 2024 के बाद का बना होना चाहिए, 8 अक्टूबर से पहले का होना चाहिए, वैलिड ईयर 2024 से 2025 होगा और फाइनेंशियल ईयर 2023 से 2024 होगा। अगर आपका Certificate 31 अप्रैल मार्च 2024 से पहले का है, 31 मार्च 2024 से पहले का है, मीन्स ये वाला केस, तो वो एक्सेप्टेबल नहीं होगा, बाद में आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में प्रॉब्लम होगी। तो ऐसा आप जो है वो गलती मत करना। अगर आपके पास अभी EWS Certificate है then only you should fill with EWS category certificate. अगर EWS नहीं है तो फिर आप UR से फिलअप करो। अगर आप जो है वो last date of form filling के बाद Certificate बनवाते हो और अगर वो 3 महीने से ज़्यादा पुराना होता है तो वो फिर, वो फिर आपका एक्सेप्टेबल नहीं होगा। तो इस बात का भी ध्यान रखना। कई बार तो मीन्स लास्ट डेट को ही जो है वो क्रूशियल मान लेते हैं, एकदम पूरे मीन्स स्ट्रिक्ट हो जाते हैं, लेकिन कई बार रिलैक्सेशन आपको दे देते हैं कि ओके ठीक है, आपका 1-2 महीने का अगर है डिले तो वो भी चलेगा, लेकिन आप वो रिस्क मत लो। अगर आपके पास Certificate है तभी आप EWS से फिलअप करो और वरना आप UR से फिलअप करो। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है, वरना बाद में जो है वो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय प्रॉब्लम होगी। और जो Certificate का फॉर्मेट है उसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो इसको कैसे बनवाना है अगर आपको नहीं पता है तो इसके रिगार्डिंग मैंने एक बहुत ही डिटेल वीडियो बना दी है, आप चाहे तो उस वीडियो को देख सकते हो। उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो वहाँ से आप उस वीडियो को देख लेना। और फिर भी अगर कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट कर देना।